दोस्तों, अब एसबीआई बैंक में खाता खुलवाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया है। खाता खुलवाने के लिए आप अब घर बैठे ही अपने फ़ोन या लैपटॉप द्वारा ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और चंद मिनटों में आपका खाता खुल के तैयार हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए चलते कंप्यूटर स्क्रीन पर।
दोस्तों एसबीआई में अकाउंट खुलवाने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है एसबीआई योनो। इस एप्लीकेशन को आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। यहाँ आपको इसे लोकेशन के लिए आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद आपके सामने यह पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको न्यू टू एसबीआई पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ आपको ओपन सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट पेज पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, विदाउट ब्रांच विजिट और विद ब्रांच विजिट। अगर आप बिना ब्रांच जाए अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, और अगर आप ब्रांच जाकर अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। मैं अपना अकाउंट बिना ब्रांच विजिट किए ओपन करना चाहता हूँ, इसके लिए मैं इस ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाते हैं, इंस्टा प्लस सेविंग्स अकाउंट और insta savings account. Insta plus saving account में आपको फुल केवाईसी करनी होती है थ्रू वीडियो कॉल। इसमें आपकी कोई लिमिटेशंस नहीं होती हैं, आप कितना भी बैलेंस अपने अकाउंट में रख सकते हैं। और जो इंस्टा सेविंग अकाउंट होता है इसमें आपको लिमिटेड केवाईसी करनी होती है, जिसको आपको कंप्लीट करना होता है एक साल के अंदर। लेकिन इसमें कुछ लिमिट्स होती हैं, जैसे कि आप अपना एक लाख रुपए से ज़्यादा बैलेंस नहीं रख सकते अकाउंट में। मुझे अपना insta plus saving account open करना है, इसके लिए आपको यहाँ क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सामने दो ऑप्शन आते हैं, स्टार्ट अ न्यू एप्लीकेशन और resume application. Start a new application मतलब आपको न्यू एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना है, और रिज्यूम एप्लीकेशन का ऑप्शन आपको इसलिए यहाँ मिलता है कि अगर आप एप्लीकेशन फिलअप कर रहे हैं और वो बीच में ब्रेक हो जाता है नेट की वजह से, तो आप यहाँ से रिज्यूम एप्लीकेशन पर क्लिक करके आप वहाँ से दोबारा फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं यहाँ पर स्टार्ट अ न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर बताया गया है कि वीडियो केवाईसी के लिए आपको क्या-क्या करना होता है, जैसे कि full KYC account using video call, paperless account opening, no branch visit required, और यहाँ पर आपको पर्सनल रुपये डेबिट कार्ड भी मिल जाता है। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना होता है जिस पर एक ओटीपी आएगा। साथ ही दोस्तों अगर आप अपना ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर दे सकते हैं, और इसके बाद आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देना है।
आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पर भेज दिया गया है, जिसको आपको यहाँ फिलअप करना है। यहाँ आपको मोबाइल पर आया ओटीपी फिलअप करना है, यहाँ पर आपको ईमेल आईडी पर आए हुए ओटीपी फिलअप कर देना है। मोबाइल और ईमेल पर आए हुए ओटीपी फिलअप करने के बाद आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन के लिए पासवर्ड क्रिएट करना है। एग्जाम्पल के तौर पर आपको साइड में यहाँ पर पासवर्ड किस तरीके से रखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं साइड में। और इसके बाद आपको यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट कर लीजिएगा, आप कोई भी अपने हिसाब से जो आपको बेटर लगे। और इसके बाद आपको यहाँ पर सिक्योरिटी आंसर टाइप करना होता है। ये सिक्योरिटी आंसर आपको आगे भी याद रखना होता है, क्योंकि अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप इसके द्वारा अपने पासवर्ड को रिकवर कर सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, हमारे सामने ये पॉपअप ओपन हो गया है। Please complete application within fifteen days of intimation, otherwise the data entered will be lost. कि मतलब पंद्रह दिन तक यहाँ पर आपका डाटा स्टोर रहेगा और अगर आप इसको आगे जारी नहीं करते हैं तो ये डाटा पंद्रह दिन के बाद अपने आप ही लॉस्ट हो जाएगा। यहाँ आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आपसे पूछा गया है कि आप इंडिया में टैक्स पे करते हैं और बाहर कहीं भी टैक्स पे नहीं करते हैं आउटसाइड ऑफ इंडिया। इसके बाद आपको यहाँ क्लिक कर देना है और यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे एक डिक्लेरेशन मांगा जाता है, जिसमें कि आपके आधार कार्ड से आपका ओटीपी वेरीफाई किया जाएगा। इसके लिए आपको यहाँ I agree to above पर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर एंटर करना होगा और इसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर फिलअप करना होगा और इसके बाद आपको यहाँ now get OTP पर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, जिसको आपको यहाँ फिलअप कर देना है। ओटीपी फिलअप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड वेरीफाई हो चुका है और जो भी डिटेल्स आधार कार्ड पर थी वो यहाँ पर सामने आ चुकी हैं। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ आपका एड्रेस ऑलरेडी फील्ड है, यहाँ आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको सब डिस्ट्रिक्ट में अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है और विलेज और टाउन में भी आपको अपना जो भी विलेज या टाउन है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे आपका पैन कार्ड नंबर मांगा जाएगा, जिसको आपको यहाँ फिलअप कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर जो भी आपके आधार कार्ड पर फ़ोटो है वो यहाँ डिस्प्ले हो जाएगा। फिर आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने यह पेज डिस्प्ले हो जाता है, जहाँ पर आपको अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बतानी होती है। जो भी आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद इस पेज पर आपको अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैरिड या अनमैरिड, और इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
और इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको अपनी कुछ एडिशनल डिटेल्स देनी होती हैं, जैसे कि फादर्स नेम, मदर्स नेम, और अगर आप मैरिड हैं तो आपको अपने पत्नी या पति का नाम भी यहाँ पर देना होता है। सभी डिटेल्स फिलअप करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आपको अपनी एनुअल इनकम सेलेक्ट करनी होती है, वो आप यहाँ सेलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद इस पेज पर आपको अपना ऑक्यूपेशन यानी कि व्यवसाय सेलेक्ट करना होता है और उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ दोस्तों आप जिसको भी नॉमिनी बनाना चाहते हैं उसके आधार कार्ड की डिटेल्स देनी होती हैं। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने यह पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पर आपको नॉमिनी का name, relationship, date of birth, उसकी एज बतानी होती है और इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने यह पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने नॉमिनी की सभी एड्रेस डिटेल्स देनी होती हैं। अगर नॉमिनी का एड्रेस और एप्लीकेंट का एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है, अदरवाइज आपको यहाँ पर सभी एड्रेस डिटेल्स फिल कर देनी है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको इस पेज पर अपनी होम ब्रांच सेलेक्ट कर लेनी है, जहाँ पर भी आप अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों आपके सामने यह पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी होम ब्रांच सेलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको इस पेज पर टर्म्स एंड कंडीशंस को अच्छी तरीके से रीड कर लेना है और डिक्लेरेशन को क्लिक करके आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जिसे आपको यहाँ पर फिलअप करके सबमिट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप जो भी नाम अपने डेबिट कार्ड पर चाहते हैं वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। यह डेबिट कार्ड आपको आप पंद्रह दिन के अंदर आपके करस्पॉन्डिंग एड्रेस पर मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको एक टोकन नंबर जारी कर दिया जाता है, जिसका स्क्रीनशॉट लेकर आप सेव करके अपने पास रख सकते हैं। जब आपका वीडियो कॉल के थ्रू केवाईसी वेरिफिकेशन होता है तब आपसे ये टोकन नंबर पूछा जाएगा। इसके लिए आप इस टोकन नंबर को बहुत ही संभाल कर अपने पास सेव कर लीजिए, यहाँ कहीं पर नोट करके रख लेना है। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने यह पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी का पूरा process के बारे में बताया गया है। इसको आप अच्छी तरीके से यहाँ पर रीड कर लें। वीडियो कॉल के दौरान यहाँ पर आपका एक लाइव फ़ोटो लिया जाएगा और आपका पैन कार्ड मांगा जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपके सामने यह पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सभी डिटेल्स को अच्छी तरीके से रीड कर लेना है और आपके पास आपका ओरिजिनल पैन कार्ड और आधार कार्ड नंबर होना चाहिए। साथ ही आपका नेट कनेक्शन भी अच्छा होना चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ स्टार्ट शेड्यूल या वीडियो कॉल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप इस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ आपको ओके पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद दोस्तों आपके सामने यह इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको यहाँ नीचे टिक कर कर स्टार्ट वीडियो कॉल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने यह पेज ओपन होगा। अगर कोई भी एग्जीक्यूटिव अभी ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है तो आपको यहाँ शेड्यूल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको इस पेज पर अपना डेट और टाइम सेलेक्ट कर लेना है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मेरी कॉल का शेड्यूल सक्सेसफुली हो चुका है। इसके बाद दोस्तों अब आपको ये बताते हैं कि वीडियो कॉल किस तरीके से आता है और आपको किस तरीके से उस पर अपना वीडियो कॉल का पूरा process करना होता है। इसके लिए दोस्तों आपको दोबारा से yono SBI ऐप को ओपन करना होता है और उसमें रिज्यूम एप्लीकेशन पर जाकर लॉगिन करना होता है। इसके बाद आपको इस तरीके का स्टार्ट वीडियो कॉल का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको यहाँ क्लिक करना होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ परमिशंस को अलाउ करना होता है। और जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिखाया गया है कि किस तरीके से वीडियो कॉल process होता है। यहाँ एक रैंडम कोड भी आपकी मोबाइल स्क्रीन पर आता है, जिसको आपको कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव को बताना होता है। और साथ ही दोस्तों कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव के मांगे जाने पर आपको अपना पैन कार्ड दिखाना होता है, जिसका वो स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। साथ ही दोस्तों वीडियो कॉल के दौरान यहाँ पर आपका एक लाइव फ़ोटो लिया जाता है कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव के द्वारा। और इस तरीके से दोस्तों सभी स्टेप्स को फॉलो करके आप वीडियो कॉल के वाई सी को कंप्लीट करा सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ अप्रूव के वाई सी पर क्लिक कर देना है। और इस तरीके से दोस्तों आपकी के वाई सी डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने एसबीआई बैंक में अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं घर बैठे ही, सिर्फ अपने मोबाइल या लैपटॉप के द्वारा।
दोस्तों, आज का हमारा video आपको कैसा लगा? अगर आपको अभी भी registration करने में कोई भी परेशानी होती है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही हमारे इस video अपने फ्रेंड और फैमिली साथ में शेयर करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपका बहुत धन्यवाद। जय हिंद।